हेलो दोस्तों, स्वागत है भाई एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Job Hub पे। और आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो सारी चीज़ें आप देख सकते हो भाई। ग्रुप डी टीजीटी रिजल्ट कब आएगा और इस दिन आएगा, ये बातें मैं बताने वाला हूँ। कॉमन कैडर वालों वाले जो बच्चे हैं उनके लिए पोर्टल कब ओपन होगा, देखो एक एक पॉइंट मैंने लिखे हुए हैं, उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट होगा आपका कॉमन कैडर के लिए जो पोर्टल कब ओपन होगा, ठीक है भाई, उनको डिपार्टमेंट कब मिलेंगे। दूसरा जो ग्रुप डी ढाई हज़ार की जो लग है ज्वाइनिंग अभी तक नहीं करवाई है वो कब होगी। वेटिंग और न्यू वैकेंसी के बारे में हम बात करेंगे, टीजीटी रिजल्ट के बारे में हम बात करेंगे, सारी बातें इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले जो भी साथी अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो भाई। मैं डेली दस बारह वीडियो नहीं डालता हूँ, एक ही वीडियो डालता हूँ, पूरा एनालिसिस करके ही डालता हूँ। आप देख भी सकते हो सारी की सारी डेली आपको एक ही वीडियो मिलेगी पूरा एनालिसिस के साथ ही। तो एक एक पॉइंट पे हम बात करेंगे। कॉमन कैडर की अगर मैं बात करता हूँ भाई, देखो ठीक है, जो डिपार्टमेंट है उसके लिए आपको आश्वासन भी मिल चुका है, लेकिन उससे पहले जो कल एचएसएससी ऑफिस के सामने हुआ वो एक क्लिप मैं आपको दिखा देता हूँ भी पहले, ठीक है, उसके बाद ही जो है हम आगे बढ़ेंगे। तो ये वीडियो मैं एक बार चला के आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, इसमें आपको आइडिया भी हो जाएगा भाई बच्चों ने जो है बिल्कुल परेशान हो चुके हैं और अपनी फाइट लड़ रहे हैं बच्चे। ये देखिए भाई, ये कल एचएसएससी ऑफिस के सामने की क्लिप है, ठीक है, ये ग्रुप डी वाले बच्चे हैं भाई, तो देख सकते हो सारे के सारे। ये एक छोटी सी क्लिप आई थी। चलो अब बात करते हैं एक एक पॉइंट के ऊपर, अपने एक एक पॉइंट के ऊपर बात करते हैं। तो सबसे पहला ही पॉइंट आपका कॉमन कैडर का है। तो कॉमन कैडर के लिए जो डिपार्टमेंट आपको अलॉट होंगे वो कब होंगे, तो टाइम आपको आश्वासन, आश्वासन जो दिया गया है वो दिया गया है भाई वन वीक के लिए, ठीक है। हो सकता है यहाँ पे आपको दस से बारह दिन भी लग जाए, लेकिन आपका डिपार्टमेंट के लिए पोर्टल ओपन कर दिया जाएगा। और अगर मैं बात करता हूँ जो आपका चौबीस तारीख को सुनवाई है, अगर वहाँ पे जो आपकी सुनवाई चल रही है उसमें अगर जो आपका केस है वो डिसमिस कर दिया जाता है, क्योंकि जो आपकी बहुत ही कमज़ोर सीपीएल लगी हुई है तो वो काफ़ी कमज़ोर है, इस वजह से मेरे हिसाब से जो है आपका डिसमिस, डिसमिसल कर दिया जा सकता है अभी जो केस है। उसके बाद जो है आपका क्या पता नेक्स्ट डे ही आपको जो है पोर्टल ओपन कर दिया जाए कॉमन कैडर वालों के लिए। और अगर मान के चलो भाई इनको जो कॉमन कैडर वाले हैं उनको डिपार्टमेंट मिलेगा या पहले ये होगा? देखो भाई, कॉमन कैडर वालों को पहले डिपार्टमेंट मिल सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन वो आपका प्रोविजनली मिलेगा, परमानेंटली नहीं मिलेगा, प्रोविजनली ही मिलेगा। क्योंकि पहला सॉल्यूशन आपको ग्रुप डी की जो ढाई हज़ार की ज्वाइनिंग रहती है वो आपको कंप्लीट करनी होगी, उसके बाद जो है आपका जो है सिस्टम परमानेंटली हो सकता है कॉमन कैडर वालों का, ठीक है, क्योंकि ये वेट आपकी रहती है भाई। और अब बात करेंगे वेटिंग, मैंने दोनों ही पॉइंट क्लियर कर दिए हैं, इनको मिल भी सकता है, मिलेगा तो प्रोविजनली मिलेगा, परमानेंटली नहीं मिलेगा। अगर परमानेंटली मिलेगा तो पहले इसका सॉल्यूशन होगा भाई, ठीक है, पहले इसका सॉल्यूशन होगा तभी आपको परमानेंटली मिलेगा जो डिपार्टमेंट है, तो उसका जल्दी ही सॉल्यूशन हो जाएगा भाई, जल्दी ही जो है आपका डिपार्टमेंट आपको मिल जाएंगे और सैलरी वगैरह भी आपको मिल जाएगी। वेटिंग की बात करता हूँ तो वेटिंग आपकी बार काफ़ी कम चांसेस हैं भाई वेटिंग आपकी लगे, क्योंकि न्यू वैकेंसी की तरफ सरकार देख रही है इस बार, तो न्यू वैकेंसी इस बार आके नया जो सीईटी ग्रुप डी के लिए ले सकती है, और उसका जो प्रोसेस है आगे जो वेटिंग इसलिए नहीं लगा रही है कि ताकि वो जो डिपार्टमेंट से सभी से जो पोस्ट के लिए मांगे गए हैं कि भाई कितने पोस्ट हैं आपके पास, तो डाटा दीजिए, और डाटा आने के बाद देखे जाएगा भाई कि अगर कम होगी तो वेटिंग लगा दी जाएगी, अगर कम नहीं होगी ज़्यादा होगी तो उसके लिए नया सीईटी लेके ग्रुप डी का जो है पेपर लिया जा सकता है। और रिजल्ट की मैं बात करता हूँ भाई, तो रिजल्ट देखो इनका रिजल्ट कब आ सकता है, और टीजीटी का रिजल्ट आपका जो है रिमेनिंग ग्रुप डी है उनका रिजल्ट और टीजीटी का रिजल्ट, अब इसके ऊपर बात करते हैं, ठीक है। तो ग्रुप डी और टीजीटी रिजल्ट और टीजीटी रिजल्ट, भाई देखो केस की जो सुनवाई है वो 24 तारीख को है, आपको भी पता है 24 जून को है, मंडे को। तो अब मान के चलो भाई यहाँ पे अगर डिसमिस हो जाता है, आपका जो केस है वो डिसमिस कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने, अगर डिसमिस हो जाता है तो आपका जो रिजल्ट है 30 जून से पहले पहले आपको देखने को मिल जाएगा, 30 जून से पहले पहले, क्योंकि रिजल्ट तैयार है भाई आपका, ऐसा नहीं है कि उनको बनाना है, ठीक है, रिजल्ट आपका रेडी है, उनको सिर्फ क्लिक करना है और आपको जो है मिल जाएगी भाई जॉब। और अगर ये डिसमिस नहीं होता है, यहाँ पे अगर स्टे मिल गया, जो कि एचएसएससी चाहती है, एचएसएससी क्या चाहती है भाई, स्टे, एचएसएससी चाहती है स्टे, अगर स्टे मिल गया।
स्टे मिल गया तो ये रिजल्ट आपका जाएगा भाई लंबा। उसमें आप मान के चलो दो महीने लग जाए, चार महीने लग जाए, एक साल लग जाए, दो साल लग जाए, चार साल लग जाए, तो भाई ये चीज़ है, मतलब है स्टे लग गया और बाकी मान के चलो भाई रिमेनिंग की ज्वाइनिंग भी करवा दी। जो स्टे किस पे ले रही है, स्टे ले रही है जो डबल बेंच का ऑर्डर था उसके ऊपर, ठीक है। और मान के चलो भाई स्टे लेने के बाद जो डबल बेंच का ऑर्डर था लेने के बाद जो ये पोस्ट हैं इनके ऊपर, इनकी अगर ज्वाइनिंग करवा भी दी, ग्रुप डी रिमेनिंग होगी, टीजीटी होगी या फायर ऑपरेटर हो गए या बाकी और भी जो हैं सारे के सारे, इनके अगर ज्वाइनिंग करवा दी तो भाई सबसे बड़ी बात यह है जो हरियाणा की नौकरी है, हरियाणा की जो जॉब है वो क्या है, वो है एलओसी, ठीक है। एलओसी क्यों कहा भाई मैंने? एलओसी इसलिए कहा है अगर आप हरियाणा में नौकरी करना चाहते हैं, और वो एलओसी इसलिए है क्योंकि भाई हरियाणा में नौकरी लगने के बाद भी आपको हटाया जा सकता है। उसका रीजन ये ही है क्योंकि केस चलने लग रहा है, ठीक है। केस की सुनवाई अगर मान के चलो, जब मैं बता रहा था भाई चौबीस ने अगर स्टे मिल गया, सेकंड बेंच के जो हाई कोर्ट का डबल बेंच का ऑर्डर था भाई, ठीक है, उस पर अगर स्टे मिल गया तो बाकी की अगर ज्वाइनिंग करवा दी, जो रिमेनिंग रिजल्ट रहते हैं उनकी करवा दी, और बाद में जब भी मान के चलो एक मंथ बाद सुप्रीम कोर्ट का जो है वही फैसला आया है, सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया जो डबल बेंच का आपका ऑर्डर था, फैसला था भाई डबल बेंच का, वो बिल्कुल करेक्ट है। तो वो करेक्ट है तो फिर मान के चलो भाई ज्वाइनिंग जो हुई थी अब हुई थे, मान के चलो ग्रुप डी वाले भी लग गए थे, टीजीटी वाले भी लग गए थे, फायर ऑपरेटर वाले भी लग गए थे, उनको फिर हटाया जाऊगा। एलओसी इस इस चीज के लिए है भाई, ठीक है। यानी कि जम्मू कश्मीर का बॉर्डर बना दिया है हरियाणा की नौकरी को, जम्मू कश्मीर का बॉर्डर, क्योंकि वहां पे क्या है भाई, लड़ाई होती है, फाइट होती है, गोली कहीं से भी आ सका है, और यहाँ गोली आवे सिर्फ और सिर्फ कोर्ट तक, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो चाहे हाई कोर्ट हो, गोली आई अब बीस ग्रुपों के ऊपर अगर भाई जो लग रहे हैं उन्हें दोबारा तो पेपर देना पड़ेगा। अगर दोबारा मेरिट लिस्ट में नहीं आए तो शहीद हो गए भाई, ठीक है। ये चीज़ है कहने की। देखो अगर मेरी कोई बात बुरी लगा है तो माफ़ कर दो भाई, मजाक मजाक में जो सारी चीज़ें हैं, लेकिन मैंने एक एक पॉइंट आपको डिटेल में बताया। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो और कमेंट में ज़रूर बताइए कि मैंने जो बातें कही है वो सच्ची कही है करनी कही है। बाकी आपके अच्छे अच्छे कमेंट आए हैं, कुछ दोस्तों ने कर भी रखा है कि अगर इसी ऑथेंटिक न्यूज़ आप देते रहे चैनल पर तो आपका चैनल बहुत बढ़िया चल लगा। ऐसे ऐसे कमेंट आ रहे हैं, चलो अच्छी बात है भाई, धन्यवाद करूँगा उस भाई का। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.